PM.Modhi जी एक नई स्कीम लाएं डी मोनिटाइजेशन की अचानक से जिसमें कि अब 500 और 1000 के नोट अब इलीगल हो जाएंगे वो कहते हैं कि इससे corruption कम होगा इससे black money वापस आएगा और इससे जो नकली नोट बन रहे हैं पाकिस्तान से आ रहे हैं वो भी बन दो जाएंगे तो पहली बार सुनने में मुझे लगा बहुत अच्छी चीज़ है तो बहुत ही अच्छी स्कीम है मैं भी इससे खुछ था बहुत सारे लोग खुछ थे क्योंकि जिन जिन लोग पास कालातन रखा है वो अगर बैंक में डिपोजिट कराने जाएंगे तो बैंक वाले उनकी सैलरी से कंपेर करके बता देंगे कि इन्होंने टैक्स की चोरी करिए इनकी सैलरी इतनी है यह जितना पैसा ही डिपोजिट करा रहे हैं लेकिन इस बात पर उपोजिशन पार्टी इस अवाल उठाया कि जाहतर पैसा तो अपना स्विस बैंक में रखा है या फिर लोगों ने इसको गोल्ड में बना लिया है किसी और आसिक में बना लिया है अब ये बात भी सही है इससे पी एम मोदी खुद एगरी करते हैं उन्होंने ट्वीट करके बोला था कि जाहतर पैसा तो स्विस बैंक में रखा है इसके बावजूद भी मुझे लगा कि कही ना कहीं कुछ ब्लाइक मनी तो वापस आएगा चाहे वो एक दो परसंटी क्यों ना हो लेकिन अब तीन चर दिन बाद जैसे इस स्कीम के वरे में और पदा चलता है वैसे वैसे और ये ज़्यादा लग रहा है कि ये पूरी स्कीम सिर्फ एक चुनावी जुमला थी इसकी एफेक्टिविटी बहुत ही कम है ऐसा इसलिए क्योंकि इस पूरी जशन के पीछे सरकार ने छुप छुप के कुछ ऐसे डिसिजिजिन्स लिये हैं कि जिससे ये जितने भी करप्ट लोग हैं उनमें से आधे जाधे इस स्कीम से बच जाएंगे पहला डिसिजिजिन्स लिये है कि इन्होंने एक अमेंडमेंट किया है एंटी करप्शन अक्ट में इस अमेंडमेंट की वजए से अब CBI या कोई भी और इन्वेस्टिकेटीव एजनसी किसी भी गवर्मेंट इंपलोई को इन्वेस्टिकेट नहीं कर सकती करप्शन पर यानि सेंटरल गवर्मेंट में काम करने वाला कोई भी इंपलोई एक पियोन से लेके एक सेक्रेटरी तक किसी को भी कोई भी इन्वेस्टिकेटिव एजनसी इन्वेस्टिकेट नहीं कर सकते विदाउट पर्मिशन फ्रम अथोरिटी और यह अथोरिटी गवर्मेंट खोदी है जिते इंदर सिंह कहते हैं यह इसलिए लाएं है लोव में अमेंडमेंट तकि सारे इमानदर ओफिसर्स को प्रोटेक्शन की जरूद नहीं होती है किसे बेखूफ समझ रहे हैं आप किसी को प्रोटेक्शन की जरूद है तो वो है करट पॉलिटिशन और अब आपके इस इमेंडमेंट के वज़े से सारे करट पॉलिटिशन सेंट्रल गवर्मेंट में काम करने वाले इस डी मॉनिटाइजेशन की स्कीम से सेफ है In fact, अब government चाहे तो honest officers को और गंदी तरह target कर सकती है अब ये investigative agencies को permission देंगे नहीं भरस्काचारी नेताओं पर investigate करने की और ये खाली honest officers पर permission देंगे इन्वेस्टिगेट करने की एक और चीज जो government ने बोली थी वो ये है कि अब जो मंदिर है मंदिरों के donation boxes में जो पैसा collect होता है वो इस चीज से exempt है उसकी कोई upper limit तक नहीं है उसमें कितना भी पैसा cash deposit हो उस पे कोई income tax officer आके investigate नहीं कर सकता इसका मतलब जितने भी ये wrong number बाबाज और wrong number सादूज है ये सब एक मंदिर को money laundering का hub बना देंगे तो तो दो सबसे बड़े corrupt institutions एक ये religion का धंदा गरने वाले और ये government officers जो ब्राइम मांगते हैं दोनों को इन से स्कीम से कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है तीसरी चीज जो उटी थी वो थी कि BJP के कुछ लोगों को इस स्कीम के बारे में इसको गोल्ड में convert करा लिया कुछ कर लिया इस चीज के बहुत से proof मौझूद है सबसे बड़ा proof ये अख़बार ही है एक एक गुजराती अख़बार है जिसमें एक ख़बर आई थी कि पांसो और हजार के नोट बंद होने वाले है तो आप इनको यूस करना बंद कर दीजे ये 1st April 2016 में आई थी ये खबर दूसरी सबसे बड़ी चौका देने वाली खबर ये Times of India की है 8 April की इन्होंने लिखाए कि State Bank of India की statement थी कि काफी सारे लोगों ने अपना cash withdraw करना शुरू कर दिया क्योंकि मार्किट में रूमर्स फैदरे की 500 और 1000 के नोट बंद होने वाले है तो लोगों ने cash निकाल के उसको safe assets में deposit करना शुरू कर दिया जैसे की gold में या कुछ और खरी दिया उस पैसे से 8 April ये चीज़ 6-7 महीने पहली हो चुकी थी इसके बाद सवाल ये उठा था कि future में जो corruption होगा उसको रोखने के लिए क्या किया जाएगा 9 notes में कुछ खास बात है क्या नहीं तो क्योंकि 2000 के note 1000 के note से बढ़ा होता है तो future में black money collect करना और असान हो जाएगा जो की sense बनाता है ऐसा होई जाएगा लेकिन कुछ लोगों ने इस बात पर rumor उठाए कि 9 notes में एक nano GPS होगा वो कहते कि nano GPS satellite से contact करके सरकार को बता देगा कि आप right दे रहे तो आप पकड़े जाओगे ऐसा कुछ नहीं है सब अकवास है in fact 9 notes में एक भी नया security feature तक नहीं है तो ये कहना कि जो पाकिस्तान से नकली notes बनके आ रहे ये बनने कम हो जाएंगे future में ये कहना भी बेलत होगा क्योंकि 9 notes में कोई भी security feature नहीं नहीं है एक और चीज जो demonetization scheme के बारे में उठी थी वो थी कि लोगों को कितनी परिशान ही हो रही है इसमें मैं ज्यादा कुछ कहना नहीं चाहता हूँ या आपको social media पर खुदी दिख रहा होगा या आपको खुदी experience करने को मिल रहा होगा लेकिन जो बाकी सारे reasons मैंने बताए उन reasons को देखते हुए इस पूरी demonetization scheme के बारे में ये कहा जा सकता है कि एक कदम आगे की और देखा लेकिन चार कदम पीछे चले तो ये थी मेरा scheme के उपर धन्यवाद